हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। मैं संतोष कांबळे, मैं स्वागत करता हूँ आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल जिसका नाम है SK Info. तो आज हम लोग C S C V L E registration के बारे में जानकारी लेने वाले हैं। तो C S C V L E registration करने के लिए कौन से कौन से certificate चाहिए, वो आप कहाँ से ले सकते हो, ये सब पूरा जानकारी मैंने ये वीडियो में दिया है। तो मैं आशा करता हूँ कि आप लोग मेरा ये वीडियो आखिरी तक देखेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको एक पॉइंट क्लियर करना चाहता हूँ कि C S C V L E I D ये आपको जो मिलने वाला है आफ्टर this registration, ये आईडी से आप आ, सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट के जो डॉक्यूमेंट्स है या सेंट्रल गवर्नमेंट के स्कीम्स है उनके लिए ही काम कर सकते हो। मतलब आपके अगर स्टेट लेवल पे कुछ डॉक्यूमेंटेशन आप देना चाहते हो लोगों के लिए तो वो काम आ, ये C S C V L E I D से नहीं होता है। तो इसका एक बेस्ट एग्जाम्पल ये है कि आप C S C V L E I D से क्या कर सकते हो। तो इसके लिए आप अगर किसानों ने जो लोन लिया होता है तो कभी सेंट्रल गवर्नमेंट उसको माफ़ी देती है वो लोन में, तो वो लोन का जो फॉर्म भरना होता है, इस प्रकार के काम आप लोग C S C V L E I D use करके कर सकते हो। और दूसरे जो स्टेट लेवल का जो काम है, यानी जैसे इनकम certificate या डोमासाइल certificate, इस टाइप के certificate C S C V L E I D इस्तेमाल करके आप लोगों को दे नहीं सकते हो। उसके लिए अलग से एक दूसरा रजिस्ट्रेशन है स्टेट लेवल पे, तो वो आपको करना पड़ेगा। तो चलिए दोस्तों आगे देखते हैं कि ये C S C V L E registration किस प्रकार से किया जाता है। तो देखिए दोस्तों, अगर आपको C S C V L E register करना है तो आपको register dot C S C dot G O V dot in ये वेबसाइट पे जाना है। जब आप ये वेबसाइट पे जाएंगे तो उसको आप उसके अंदर आपको एक अप्लाई नाम का टैब दिखेगा, वो टैब पे क्लिक करके आपको न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है। उसके तुरंत बाद आपको ये स्क्रीन दिखाई पड़ेगी जिसमें आपको रजिस्ट्रेशन के नीचे एक ड्रॉप डाउन टैब दिया है। वो ड्रॉप डाउन को क्लिक करके आपको C S C V L E पे क्लिक करना है। अब आपको TEC certificate number यहाँ पे एंटर करना है। अगर आपके पास पहले से ही ये नंबर अवेलेबल है तो आप ये नंबर यहाँ पे डायरेक्टली पुट करके आपका मोबाइल नंबर डाल के कैप्चा एंटर करके आप सबमिट कर सकते हो, तो आपका ये रजिस्ट्रेशन यहाँ से चालू हो जाएगा। लेकिन अगर आपके पास TEC certificate number नहीं है तो आपको थोड़ा और एक स्टेप एक्स्ट्रा करना पड़ेगा, जो मैं आपको अभी बताने वाला हूँ। तो देखिए दोस्तों, ये TEC number अगर आपके पास नहीं है तो आपको cscentrepreneur dot in ये वेबसाइट पे जाके आपका रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा और उसके बाद आपको ये TEC नंबर वहाँ से मिल जाएगा। तो ये जो वेबसाइट है ये TEC certificate प्रोवाइड करती है। तो TEC का फुल फॉर्म है टेली सेंटर एंटरप्रेन्योर कोर्स। तो ये certificate पाने के लिए आपको लॉगिन विथ अस ये टैब पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको login as a VLE, login as a ISB general and login as a guest, ये तीन टैब दिखाई देंगे। तो इसमें से हमें login as a ISB general इसके अंडर अपना रजिस्ट्रेशन करना है। तो यहाँ पे सबसे पहले login as a ISB general, उसके अंडर जो रजिस्टर टैब दिया है वहाँ पे आपको क्लिक करना है। तो इस रजिस्ट्रेशन में आपको आपका नाम, mobile number, email ID, your father's, mother's और हस्बैंड नेम, यहाँ पे उसके बाद आपको आपका स्टेट सिलेक्ट करना है, उसके बाद डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करना है, उसके बाद आपको आपका डिटेल एड्रेस यहाँ पे एंटर करना है, आपका जेंडर सिलेक्ट करना है, आपका बर्थ डेट यहाँ पे एंटर करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे आपका फ़ोटो अपलोड करना है जिसका साइज़ 50 केबी के अंदर होना चाहिए और ये जेपीजी और पीएनजी इन दोनों में से एक टाइप का फ़ोटो होना चाहिए। तो ये सब फिल करने के बाद आपको सबमिट टैब पे क्लिक करना है। तो ये CSC VLE registration के लिए TEC certificate की जो ज़रूरत होती है, ये certificate पाने के लिए इसका एक एग्ज़ाम लिया जाएगा। तो ये यहाँ पे आपको एक एग्ज़ाम फ़ी भरना पड़ेगी। तो ये अप्रोक्सीमेटली 1479.72 रुपीज़ इतनी है। तो आपको ये फ़ी ऑनलाइन आपका क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या नेट बैंकिंग इस्तेमाल करके आप ये फ़ी भर सकते हो। तो यहाँ पे आपको आपके अकाउंट डिटेल्स नज़र आएंगे और आपके अकाउंट से कितना बैलेंस कट होने वाला है ये भी दिखेगा। तो आपको इसको कंफर्म कर देना है। उसके तुरंत बाद आपको ये स्क्रीन नज़र आएगी जिसमें आपको आपका यूज़र नेम दिखेगा। तो ये आपको नोट डाउन करके लेना है और आपका जो पासवर्ड रहेगा वो मोबाइल नंबर रहेगा। तो आप अभी आगे की जो एग्ज़ाम स्टेप्स है ये देखेंगे। तो अभी आपको जो लॉगिन आईडी मिला है तो वो इस्तेमाल करके आप login as ISB general ये टैब के नीचे लॉगिन कर सकते हो। आफ्टर सक्सेसफुल लॉगिन आपको ये स्क्रीन नज़र आएगी जिसके लेफ्ट में डैशबोर्ड, लर्निंग और असेसमेंट्स, ये तीन टैब दिए हैं। तो सबसे पहले आपको लर्निंग टैब पे क्लिक करना है। तो ये टैब पे आप जब क्लिक करोगे तो आपको आपका जो एग्ज़ाम देना है आपको ऑनलाइन, तो उसका जो कुछ स्टडी मटेरियल है तो ये यहाँ पे मिल जाएगा। तो पॉइंट नंबर वन पे देखो एंटरप्रेन्योरशिप, उसका एक पीडीएफ फाइल है और उसके वीडियोज़ है, इंग्लिश में भी है और हिंदी में भी है। तो ये चैप्टर के लिए आपको फर्स्ट चैप्टर के लिए इतना स्टडी करना पड़ेगा। तो उसके बाद सेकेंड चैप्टर के लिए अलग है, थर्ड के लिए अलग है, ऐसे टोटल टेन चैप्टर्स है। तो टोटल टेन चैप्टर्स का दस दस मार्क का टेन टाइम्स एग्जाम होने वाला है। जब आपका पूरा स्टडी कंप्लीट हो जाए तब आपको असेसमेंट्स टैब पे क्लिक करना है। तो ये टैब पे आपको जो आपका जो एग्ज़ाम है उसके जो टेन पेपर्स आपको देने हैं, दस पेपर्स देने हैं, तो वो नज़र आएंगे। तो शुरुआत एंटरप्रेन्योरशिप ये एग्ज़ाम इसी से इसी टॉपिक से हो जाएगी, जिसके लिए आपको दस क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ये ऑप्शनल टाइप के क्वेश्चंस होते हैं। तो चलिए आगे देखते हैं कि किस टाइप का एग्ज़ाम रहेगा और क्या-क्या हम लोग कर सकते हैं। यहाँ पे आपको स्टार्ट एग्ज़ाम पे क्लिक करना है। तो ये आपका एग्ज़ाम यहाँ पे चालू होता है। तो इसके राइट साइड पे आपको टाइम लेफ्ट का एक टैब दिखेगा, वहाँ पे देखो सिक्सटी नज़र आ रहा है। तो ये सिक्सटी मिनट्स होते हैं। तो विद इन this sixty minute आपको आपके ये टॉपिक के लिए जो एग्ज़ाम है वो कंप्लीट करना है। तो जिसका एक क्वेश्चन आएगा उसके नीचे ये क्वेश्चन के लिए अभी ट्रू या फॉल्स ऐसा दिया है। बाकी बहुत सारे ऑप्शनल टाइप के क्वेश्चंस आएंगे। जैसे ही आप एक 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 सॉल्व करते जाएंगे तो इसे आपको नेक्स्ट क्वेश्चन करके टोटल आखिरी दसवां क्वेश्चन तक जाना है। तो जैसे ही आप एक एक स्टेज का एग्ज़ाम कंप्लीट करते जाओगे तो आपको उस पर्टिकुलर एग्ज़ाम में कितने मार्क्स मिले हैं वो वहाँ पे नज़र आएंगे। तो मैंने एक एग्ज़ाम्पल दिया है यहाँ पे देखो, तो जो कैंडिडेट है उसने फर्स्ट टॉपिक पे उसको एट मार्क्स मिले हैं आउट ऑफ टेन, और जो एग्ज़ाम स्टेटस है वहाँ पे एक जो फोटो दिख रहा है उसका मीनिंग है कि वो कैंडिडेट इस एग्ज़ाम में पास हुआ है। तो ऐसे करते करते आपको टोटल दस पेपर्स जो है यानी मार्केटिंग एजुकेशन वैल्यू, यहाँ तक आपको पूरा एग्ज़ाम देना है। और एग्ज़ाम स्टेटस में आपको पूरे के पूरे पास का जो फ़ोटो है वो दिखना चाहिए। तो जैसे ही आप आपके दस पेपर्स पूरे सॉल्व करके सबमिट कर दोगे तो आपको फिर से डैशबोर्ड ये टैब पे क्लिक करना है। जब आप डैशबोर्ड टैब पे क्लिक करोगे तो आपको एक असेसमेंट कंप्लीटेड वहाँ पे आपको दस दिखना चाहिए, दस ये नंबर दिखना चाहिए, लेकिन ये अपडेट होने के लिए अप्रोक्सीमेटली दो से तीन तीन दिन जाते हैं। तो ये दो तीन दिन में अगर आपको यहाँ पे असेसमेंट कंप्लीटेड, यहाँ पे अगर टेन ये नंबर दिखाई देता है तो आपने ये एग्ज़ाम कंप्लीट कर दिया है और आपको जल्दी ही आपका TEC नंबर जो है वो आपको ऑनलाइन मिलने वाला है, तो ये आपको मिल जाएगा। अब आपके पास आपका TEC नंबर आ चुका है, तो फिर से आपको जो स्टार्टिंग में आ, मैंने आपको बताया था register dot C S C dot G O V dot in ये वेबसाइट पे जाना है। तो जिसमें जो हमने ये स्टेज देखे थे, यहाँ पे TEC certificate number put up करके आपको आगे का स्टेप पूरा कंप्लीट करना है। तो इस प्रकार से आप आपका C S C V L E I D पा सकते हो। तो दोस्तों एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आपको, आपको अगर ये मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करना, सब्सक्राइब करना, शेयर करना और बेल की घंटी दबाना मत भूलिए। Thank you.